स्वागत है स्टूडेंट हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं उड़ान कार्यपुस्तिका का जो पाठ एक है, फसल उत्पादन एवं प्रबंध, इसका कार्यपत्रक नंबर एक। पहला प्रश्न इसमें दिया हुआ है, सही मिलान कीजिए। जीवित रहने के लिए चाहिए, क्या चाहिए? भोजन। मनुष्य भोजन प्राप्त करता है, कहाँ से प्राप्त करता है? पौधे और जंतुओं से। खेत में काम करने के लिए उपयोगी दराती, इनमें से दराती। पाचन एक है प्रक्रिया। एक स्थान पर बहुत सारे पौधे फसल कहलाते हैं। कार्यपत्रक नंबर दो में देखते हैं। पौधे से संबंधित विभिन्न चरणों को व्यवस्थित कीजिए। इसमें तीन चरण दिए हुए हैं। पानी डालना, बीज या जड़ को मिट्टी से ढकना, मिट्टी या गमला तैयार करना। तो तीनों चरण में सबसे पहले होता है मिट्टी या गमला तैयार करना, दूसरे नंबर पर आता है बीज या जड़ को मिट्टी से ढकना और तीसरे नंबर पर आता है पानी डालना। अगला कार्यपत्रक नंबर तीन देखते हैं। यहाँ चित्र दिए हुए हैं। चित्र में वस्तुओं को अलग अलग करने की विधियाँ दिखाई गई हैं, उनके नाम लिखिए। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं, ये एक थाली में लेकर के कुछ अनाज को बीन रहे हैं, तो इसको हम कहते हैं हस्त चयन। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो भूसा होता है, जब फसल कटाई के बाद में जब भूसे से दानों को अलग किया जाता है कूट कूट कर, तो उसे हम थ्रेसिंग कहते हैं और ये थ्रेसिंग की प्रक्रिया दिखाई गई है इस चित्र में। अगला चित्र है निष्पावन विधि का, यानी कि जो हल्का भूसा मिला हुआ जो अनाज होता है या हल्की अशुद्धियाँ होती हैं, उनको जब हवा चल रही होती है तो हवा में ऊपर से पटका जाता है, तो जो भारी दाना होता है, अनाज होता है, वो यहाँ इकट्ठा हो जाता है और जो हल्का भूसा या कचरा होता है वो दूर जा कर के गिर जाता है। तो इस विधि को कहते हैं निष्पावन। अगली विधि, चालनी से छाना जा रहा है, इसको चालन विधि कहते हैं और छानना भी कहते हैं। अगला कार्यपत्रक नंबर चार है। निम्न चित्रों में आपको जो औजार दिखाई दे रहे हैं उनके नाम और कहाँ और कैसे उपयोग में किया जा सकता है के बारे में लिखिए। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि ये चित्र है दराती का। इसका उपयोग खेतों में फसल काटने के लिए किया जाता है। खेतों के अलावा इसका उपयोग बगीचे में भी किया जा सकता है। दूसरा चित्र है कुदाली का। इसको भी खेतों में या बगीचे में खरपतवार को निकालने के लिए और मिट्टी को पोला करने के लिए किया जाता है कुदाली का उपयोग। इसके बाद में कार्यपत्रक पाँच है। इसमें कुछ चित्र दिए हुए हैं, तो इनको यहाँ दिए गए चित्रों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो हम यहाँ देखते हैं, सबसे पहले हल चलाना, खेती के ये जो काम है, चित्रों में खेती के कामों को दर्शाया गया है। तो सबसे पहले चित्र दिया हुआ है हल चलाने का। दूसरा चित्र दिया हुआ है बीजों को बोने का और तीसरा चित्र दिया हुआ है खेत में खाद डालने का और चौथा चित्र दिया हुआ है पानी सिंचाई करने का या पानी देने का, जो मेड़ बनाने का काम होता है पानी देने के लिए वो। और इससे अगला चित्र जो दिया हुआ है पांचवा, वो खरपतवार को नष्ट करने के लिए या फिर कीटनाशक दवाई छिड़कने के लिए ये दिया हुआ है। और उसके बाद में फसल कटाई का चित्र है और उसके बाद में जो अनाज अलग किया जा रहा है उसका भंडारण का चित्र है। तो हम इस, इन चित्रों को अगर सही क्रम में जमाएँगे तो सबसे पहले हल चलाना, नंबर दो पे बीजों को बोना, नंबर तीन पर खाद डालना, नंबर चार पर सिंचाई करना, नंबर पाँच पर कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव करना और नंबर छः पर फसल की कटाई और नंबर सात पर भंडारण, अनाज का भंडारण। तो सही क्रम ये रहेगा। कार्यपत्रक नंबर छः में इस सारणी में कुछ खाद्य पदार्थों के नाम दिए गए हैं, वे हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं उनके नाम लिखिए। तो यहाँ खाद्य पदार्थ का नाम है दूध, जो जंतुओं से प्राप्त होता है, जैसे गाय, भैंस, बकरी, ऊँटनी। दूसरा है वसा, पौधे और जंतुओं से प्राप्त होते हैं, जैसे बादाम, मूंगफली, तेल, घी और मांस। तीसरा है मांस, ये कहाँ से प्राप्त होता है? जंतुओं से प्राप्त होता है, जैसे बकरा, मुर्गी, सुअर। अगला चौथा नंबर पे है अनाज, जो कि पौधों से प्राप्त होता है, गेहूँ, बाजरा, मक्का, चावल। अगली है सब्जियाँ, पौधों से प्राप्त होती हैं, लौकी, मूली, तुरई, अन्य सब्जियाँ भी बहुत सारी होती हैं। अगला है शहद, जो जंतुओं से प्राप्त होता है और जंतुओं में मधुमक्खियाँ शहद बनाने का कार्य करती हैं। तो इस तरह से हमने इस सारणी को कंप्लीट कर लिया है। और इस सारणी के साथ ही आपके जो पहले पाठ विज्ञान का कक्षा आठ का जो पहला पाठ है, फसल एवं फसल उत्पादन, फसल उत्पादन एवं प्रबंध, ये कंप्लीट होता है। और इसी तरह से विज्ञान के अगले पाठों को देखने के लिए, अन्य विषयों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।